हे गाइज पाउंट के एको ने वीडियो में आपका स्वागत है मेरे साथ मैं रॉयल इंफिल्ड सूपर मीटियो और सिक्स फिफ्टी और इस बाइक का वोकराउंड जो है वो लेडी हम कर चुके हैं जो की चैनल के उपर अवेलेबल है अगर आपने नहीं देखा है तो उस व को मिलता है सिक्स स्पीद गेरबोक्स के साथ में 47 बहप की पाउर 52 एनम का पीक टॉर्क आपको इस इंजिन से मिल जाएगा बाइक का जो वजन है वो है 241 kg और सीट हाइट जो है 740 mm सीट हाइट के साथ में बाइक आती है जो की काफी कम है अगर आप देखते हो तो नॉर्म के लिए अच्छी है या नहीं है या फिर कहां पर शोट हाइट राइडर को परिशानी आईगी वह मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में उससे पहले बेसिक फीचर बता देता हूं तो अगर आप देखते हो तो फ्रंट में आपको LED हेडलैंप मिलेगा है ये मिर साथ में इंटर स्टेलर वेरियंट है जो की मिड वेरियंट है इसके बाद में फ्रंट में यूएजडी फोक्स आपको देखने को मिल जाते हैं और इंजन में आपको बताई दिया है बाइक के अंदर आपको अलोई वील ट्यूबलैस आर्स मिल जाएंगे फ्रंट में 320 mm का डिस्क है हर एक से डिस्टिक के अकोड़ें आपको प्राइस डिफरेंस मिल सकता है तो आप अपने नेरेस डिलर्शिप पर कॉंटक कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं शोट हाइट राइडर के लिए क्या ये बाइक एक अच्छा ऑप्शन है या नहीं तो कुछ एक परेशानिया 740 mm अगर आप सीट हाइड के हिसा आप से देखते हो तो कोई जादा बड़ी परेशानी आपको देखने को नहीं मिलेगी लेकिन परेशानी कहां पर आएगी इसके जो फुट पैक है वो काफी जादा फोरवर्ड रखे गया है इवन मीटियोर 350 के कमपैरजन में भी इसके फ जोड़ाई है वो भी बढ़ गई है अब जो शोट हाइड राइडर है अगर बैठता है या फिर मैं अपनी ही बात करूं मेरी हाइड 5 feet 8 inch है अगर मैं 740 mm seat हाइड वाली बाइक की बात करूं तो मेरे जो पैर है वो बिल्कुल आराम से आने चाहिए लेकिन यहां पर आप द खुल के रखे जा रहे है और पैर खुलने की बज़े से मेरे पैर उतने जादा अच्छे नहीं टिक रहे है नीचे जितने की टिकने चाहिए थे अगर आप बात करते हो 740 mm seat height bike के हिसाब से और footpack की position भी मैं आपको दिखा देता हूं तो वो आपको यहां पर देखने को मिलत तो यहां अगर आप देखो तो बार-बार मुझे पैर ऐसे करना पड़ेगा क्योंकि जो गेर डालने वाली position है वो तो ठीक है लेकिन गेर निकालने वाला मेरे पैर से आगे है यहां पर फिर मुझे पैर आगे करना है तो short height rider जो है उनको यह थोड़ी सी परेशानी लगेग बाकी bike का वजन भी थोड़ा सा ज्यादा है 241 kg weight के साथ में आपको यह bike देखने करें ले तो वजन का भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है लेकिन ऐसा नहीं है कि short height rider बिल्कुल इसको चला नहीं सकते है जिनकी height 5 feet या 5 feet 2 inch 3 inch है वो bike को अराम से चला पाएंगे उनको इत अच्छी नहीं मिलती है और जिनकी height कम है उन लोगों को एक ही side pair को अराम से रखना पड़ेगा अगर आप एक side try करोगे तो आराम से आपका पैर आएगा अगर आप दोनों side try करना चाहोगे तो फिर आपको issue आएगा तो short height riders चला तो सकते हैं लेकिन traffic वगरा में आपको पर meteor 650 लेना चाहते हैं तो मैं आपको suggest करूंगा आप एक बार showroom विजिट करें test side करके देखें मेरे साब से ऐस सच कोई बड़ी problem आपको नहीं आएगी और बाकी आप बाइक को चलाएंगे तो आपको और ज्यादा better feel होगा और यह वीडियो कैसा लगा आप मुझे comment करके ब